अनीता, अनीता, अरे अनीता, क्या हुआ, कितनी देर से खेल रही थी, चलो, खाना तो खालो, चंदर भैया को भी बुलाओ, सुनिये, एक मिनिट इधर आएंगे, हाँ, अभी आया, अनीता, बेटी, क्या बात है, कुछ तो बोलो, तब यह तो ठीक है ना तुमारी, तो फिर खाना क्यों नहीं खाया, भूख नहीं है मामी, अब जल्दी सोजाना हाँ, कल स्कूल भी तो जाना है, नमस्ते दीदी, नमस्ते बच्चों, कैसे हो आज, तो बच्चों, आज हम बात करेंगे, खुशी और उदासी के बारे में, जैसे की, मान लो, तुम्हारे पापा, तुम्हारे लिए, धेर सारे खिलोने लेकर आए हैं, तुम खुश होगे, या उदास, खुश, अरे, अनीता, तुम तो रो रही हो, बिटा, क्या हुआ, अगर तुम्हे कोई भी बात सता रही है, तो तुम मुझे बता सकती हो, हम, अच्छ, चलो, कोई बात मेही, अनीता, मुझे अकेले में बता दो, बच्चों, अब मैं एक बहुत ही जरूरी बात बताने वाली हूँ, हम बात करेंगे अपनी सुरक्षा के बारे में, हम सब को ध्यान से समझना होगा, हमारी दुनिया में तरहा तरहा के लोग रहते हैं, कुछ अच्छे और कुछ बुरे, जो बुरे लोग होते हैं न, उनकी नजर भी बुरी होती है, वो बच्चों को बुरी तरह से देखते हैं, उनके साथ बुरा बरताव भी करते हैं, जिससे उन्हें नुकसान भी पहुच सकता है हमें ऐसे लोगों से बचने के लिए कुछ बातों पर हमेशा ध्यान देना चाहिए ये है हमारा शरीर, हम सब अपने शरीर का ध्यान रखते हैं कि नहीं? हाँ जब कोई हमें प्यार से छूता है, तो हमें कैसा लगता है? हमें अच्छा लगता है शाबाश! जैसे जब ममी पापा, नाना नानी या दादा दादी हमें प्यार से जप्पी देते हैं या हमारे सिर पर हाथ रखते हैं, इसे कहते हैं अच्छा स्पर्श यानि कि अच्छा चूना इससे हमें खुशी होती है लेकिन कभी कभी कुछ बुरे लोग हमें लालच देते हैं और हमारे साथ गलत बरताव करते हैं हमें गलत तरह से चूते हैं ये बुरा स्पर्श यानि बुरा चूना होता है हमारे शरीर के गुप अंग यानि वो हिस्से जिन्हें हम ढखकर रखते हैं उन पर किसी को भी हाथ लगाने नहीं देना चाहिए, सिवाए मम्मी या पापा के, वो भी सिर्फ हमें साफ रखने के लिए. पर दीदी, हमें पता गैसे चलेगा किस पर्ष अच्छा है या बुड़ा? ये बहुत अच्छा सवाल है, सुनो बच्चों, जब भी कोई हमें गलत तरीके से चूता है, तो हमें गुसा, शरम, चेड़ या रोना आता है. अगर कोई भी हमें गलत तरीके या गलत जगा चूता है, तो हमें उन्हें तुर्रंत रोग देना चाहिए, और उनसे दूर रहना चाहिए, हमें उनसे डरना नहीं चाहिए. और अगर वो बोली कि वो खेल सर्फ हमारे वीच है और हमें मम्मी पापा को नहीं बताना चाहिए तो? बिलकुल नहीं अगर कोई भी तुम्हें मिठाई या खिलोने का लालच देकर तुम्हें खेलने के बहाने गलत तरीके से छूता है तो तुरन्थ मम्मी पापा या घर के किसी बड़े सर्दस्यक को जाके बताओ और हाँ, अगर कोई भी अंजान आदमी तुम्हें इस पहाने पास बुलाए कि मम्मी या पापा ने बुलाया है, तो गल्ती से भी उनके पास मत जाना। ऐसे लोगों को सजा हो जाती है? बिल्कुल होती है, उन्हें पुलीस पकड़कर जेल ले जाती है। बच्चों, अच्छा हुआ जो आप लोगों ने मुझे सारी बाते साफ साफ पता दी, अब चंदर भया को कड़ी सजा मिलेगी। लेकिन आगे से याद रखना, ऐसी बाते कभी नहीं छुपानी चाहिए। शाबाश, मुझे पता था तुम तीनों हुश्यार बच्चे हो।